हेलो प्यारे बच्चों, कैसे हो आप लोग। मैं kapil choudhary आप सभी का स्वागत करता हूं अपने यूट्यूब चैनल Inspirall Study में। आज बहुत बढ़िया वाला टॉपिक लेकर के आया हूं आप लोगों के लिए। आज हम अपने अंदर की हड्डियों के बारे में पढ़ेंगे। बच्चों, कहने को तो मैं आप सभी को कह सकता हूं कि हम कंकाल तंत्र पढ़ने वाले हैं। कंकाल तंत्र वो जो आपको डीपी में दिखाई दिया, जो आपको थंबनेल में दिखाई दिया है ना। देखो कितना स्मार्ट फोटो मैंने लगाया हुआ है। लेकिन अगर कंकाल तंत्र के बारे में डीपली और डिटेल जानकारी आपको लेनी है तो भाई साहब इसी देसी क्लास में मिलेगी। बहुत ज़्यादा रिसर्च करके टॉपिक तैयार किए गए हैं। बच्चों आज पढ़ेंगे Human Skeleton system, और Human Skeleton system का पुर्जा पुर्जा हम लोग रगड़ देंगे, ठीक है। तो चलिए शुरू करते हैं बच्चों और जान लेते हैं कि स्केलेटन क्या होता है। सबसे पहले बच्चों वीडियो हो गई शुरू, अब ध्यान अपना कंसंट्रेट कर लो बोर्ड पर और kapil choudhary sir के ऊपर, ठीक है। अब देखो बच्चों, Human Skeleton system, सबसे पहले सिस्टम, सिस्टम क्या है जिसमें बहुत सारी चीजें मिलके काम करें। आपका स्केलेटन हड्डियों का बना है। किसका बना है? हड्डियों का बना है। हिंदी में कहते हैं अस्थियां। देखो जब कोई मर जाता है, है ना, तो कई जगह पर क्या कहते हैं, हम इनके फूल चुगने या फूल गंगा में बहाने के लिए जा रहे हैं, है ना, सड़ाने के लिए जा रहे हैं। कुछ कहते हैं कि हम अस्थियां विसर्जन कर रहे हैं, ठीक है। तो जब एक शरीर जल जाता है तो उसकी अस्थियां हमें मिलती हैं, ठीक है। अब आपको पता चल गया कि अस्थियां, हड्डियां और फूल, इनमें कोई डिफरेंस नहीं है, ठीक है। जिन अस्थियों को जलाया जाता है वो जल चुकी होती हैं आग में, ठीक है। अब बच्चों सुनो, उसके बाद स्केलेटन सिस्टम। अब समझ गए कि हम अस्थियां किसे कह रहे हैं। स्केलेटन यानी हड्डियों का समूह। बच्चों इतनी अच्छे वाली पर्सनालिटी आप लोगों को दी है, अब मुझ-, मैंने तो आपको देखा नहीं, लेकिन भगवान करे आपके पास अच्छी पर्सनालिटी हो, अच्छा गुड लुकिंग आप लोग हों, है ना, मेरी तरह। तो बच्चों जो आपको गुड लुकिंग पर्सनालिटी जो आपके पास आई है, कहीं ना कहीं उसमें आपके स्केलेटन सिस्टम का बहुत ज़्यादा रोल है, है ना। अगर स्केलेटन सिस्टम ना हो तो हम ऐसे होते, पहले तो बात हम खड़े ही ना हो पाते, ठीक है। वैसे तो अगर ना होता तो भगवान कोई और सिस्टम लगाता, लेकिन हाँ हो सकता था कि हम बहुत अलग दिखाई देने वाले हों, ठीक है, इस स्केलेटन सिस्टम के बिना। देखो हमारे पास ये पूरा एक हड्डियों का पूरा ढांचा बना हुआ है, ऊपर से नीचे तक, है ना, खोपड़ी वोपड़ी थोपड़ी, ठीक है। तो ये हड्डियों का बना हुआ है बच्चों, ठीक है, हड्डियों का बना हुआ है, अस्थियों का बना हुआ है, तो अस्थियों का समूह है ये, ठीक है। अब केवल इसमें अस्थि ही नहीं है, उपास्थि भी है, यानी बोन्स के अलावा इसमें एक और चीज़ है, इसको cartilage कहते हैं, ठीक है। अभी एक एक डाउट क्लियर करता चलूंगा, टेंशन बिल्कुल नहीं लेनी। आप लोगों को पता चल गया कि Human Skeleton system हड्डियों का बना है और आपकी उपास्थियों का बना है, ठीक है। यानी आपका किसका बना है, cartilage का बना है और बोन्स का बना है। अब बच्चों सबसे पहले, सबसे पहली चीज हम देख लेते हैं।
मानव कंकाल जो है आपका वो क्या करता है, आप लोग यहां पे देखो, फटाफट से देखो, आपको कंकाल दिखाई दे रहा है बहुत अच्छे वाला, स्मार्ट डैशिंग सा, ठीक है। अब देखो बच्चों, ये कंकाल क्या करता है, आपको मैं बताऊं, दो प्रकार का आपका कंकाल होता है, लेकिन उससे पहले हम कुछ बेसिक डिटेल्स लेते हैं क्योंकि पार्ट टू भी आएगा, ठीक है, सारी बात अभी नहीं बताएंगे आपको, ठीक है बच्चों। देखो पहला पॉइंट क्या है, शरीर को साधना और आकृति। देखो साधना का मतलब ये नहीं है कि हम भगवान की भक्ति में लीन हो गए, ऐसा नहीं। साधने का मतलब है इसको फिट करना, ठीक है, इसको किस तरीके से एडजस्ट किया जाता है, समझ गए। आपको पता है कि आपका मुंह यहाँ है तो आपकी खोपड़ी है ना, उसके बाद आपके रिब्स, रिब्स के बाद आपके पैर, फिर पेल्विक बोन, पेल्विक गिर्डल आपकी है ना, श्रोणी मेखला, उसके बाद आपके पैर, हाथ, है ना। इसको किस तरीके से साधा गया है, साधा मतलब इसको किस तरीके से सुव्यवस्थित किया गया है, किस तरीके से मैनेज किया गया है, है ना। तो हमारा जो शरीर है, शरीर को साधने का काम और उसकी आकृति यानी कि बॉडी फिगर, ठीक है, आप बॉडी फिगर कह सकते हैं, मसल से भी डेवलप होता है, लेकिन कहीं ना कहीं बच्चों इसका सबसे ज़्यादा रोल है, है ना। जितने अच्छे अच्छे फिगर हैं, जितने बुरे बुरे फिगर हैं, सारे के सारे फिगर को बनाने में इसका बहुत ज़्यादा रोल है, है ना। तो शरीर को साधना तथा आकृति, है ना, जो दी जाती है वो कंकाल तंत्र के द्वारा दी जाती है। और जब शरीर को साधा जाता है और उसकी आकृति बदल दी जाती है या फिर आकृति बना दी जाती है, उसको कहते हैं कंकाल तंत्र यानी कि स्केलेटन सिस्टम, ठीक है बच्चों। अब जरा यहां पे आ जाओ, थोड़ा फोकस इधर करो बच्चों, ये बना कैसे है, है ना। कंकाल तंत्र यानी जो कंकाल तंत्र बना हुआ है बच्चों, वो स्पेशल कनेक्टिव टिश्यू यानी कि कुछ विशेष संयोजी ऊतक के बने होते हैं, ठीक है। अब एक बात समझ लो बच्चों, मैं सिंपल सी भाषा में आपको बता रहा हूं। जब संयोजी ऊतक और संयोजी ऊतक मिलते हैं, यानी कि जब संयोजी ऊतक इन चीजों को फॉर्म करते हैं, कह सकते हैं कि ये काम करते हैं, मैंने प्लस लिखा हुआ है इसलिए कि संयोजी ऊतक यानी कनेक्टिव टिश्यू कनेक्ट होते हैं और एक नई चीज फॉर्म करते हैं, तो वो आपके कंकाल ऊतक यानी कि स्केलेटन टिश्यू, ठीक है, स्केलेटल टिश्यू को फॉर्म करते हैं, समझ गए। यानी जो आपके संयोजी ऊतक हैं वो कंकाल ऊतक बनाते हैं। अब ये कंकाल ऊतक बच्चों दो प्रकार का होता है, ठीक है। कंकाल ऊतक कितने प्रकार का होता है? दो प्रकार का। पहला हो गया आपका cartilage यानी उपास्थि, ठीक है, और दूसरा हो गया आपका बोन यानी अस्थि। अब बच्चों cartilage सुन करके आपके दिमाग में आ रहा होगा कि cartilage ही क्या है। बच्चों अगर आपने कभी चिकन खाया हो, वैसे बहुत बच्चे चिकन नहीं भी खाने वाले होंगे, ठीक है, मेरे जैसे, तो कुछ लोगों ने चिकन खाया हुआ होगा, ठीक है। अब उस चिकन में जब आप लोग लेग पीस को देखते हो, मान लो ये लेग पीस है, ठीक है, तो इस लेग पीस में जब आप, अरे यहाँ पे दिखाना पड़ेगा शायद, ठीक है, ये कैसे बनता है, ठीक है, ये मैं सही बना रहा हूँ बिल्कुल, ठीक है, मैं सही जा रहा हूँ। ये आपका कुछ इस तरीके से होता है आपका लेग पीस, दिल बना दिया मैंने, नहीं लेग पीस है ये, ठीक है।
तो ये इस पे थोड़ा माल मसाला लिपटा रहता है, ठीक है। तो जब हम इसको माल मसाले को खा लेते हैं, सिंपल सी बात, जब इस माल मसाले को हम खा लेते हैं तो इसके ऊपर से एक परत निकलती है, ठीक है, इसके ऊपर से एक परत निकलती है, उसको भी चबा जाते हैं लोग, ठीक है। तो बच्चों वो cartilage होता है, यानी आपके नाक की हड्डी ये cartilage है, आपके कान की हड्डी ये cartilage है, समझ गए, यानी थोड़ा बहुत जिसमें मूवमेंट हो जाए तो ये cartilage है, ठीक है। उसके बाद बच्चों बोन, बोन का तो आपको पता ही है कि बोन आपकी अस्थियां होती हैं, बोन आपकी हड्डियां होती हैं। अब बच्चों सबसे मेन टॉपिक क्या है, उपास्थि के बारे में जान लेते हैं, बनती कैसे है, ठीक है, क्योंकि उपास्थि और अस्थि मिल करके ही कंकाल ऊतक तैयार होता है। बात को समझ गए होंगे आप लोग। cartilage की बात करूं तो बच्चों उत्पत्ति कैसे होती है, भ्रूण की मीजोडर्म से। मैंने आपको बताया हुआ है कि भ्रूण क्या है, भ्रूण जाइगोट के बाद वाली प्रोसेस है। जब बच्चे का बच्चे की तैयारी चल रही होती है तो जाइगोट जब बनता है तो जाइगोट के बाद आपका भ्रूण बनता है। तो भ्रूण के अंदर जो तीन लेयर होती हैं, ठीक है, एंडोडर्म, एक्टोडर्म और मीजोडर्म। तो मीजोडर्म आपका क्या बनाता है, भ्रूण के मीजोडर्म से आपकी cartilage तैयार होती है, यानी उपास्थि तैयार होती है। क्लियर हो गई बात, ठीक है। उसके बाद बच्चों जिस भ्रूण की मीजोडर्म से इसकी ये उपास्थि तैयार होती है उसके मैट्रिक्स को कहते हैं कॉन्ड्रिन, यानी इसका जो मैट्रिक्स है वो कॉन्ड्रिन का बना होता है। समझ गए बच्चों, इसका जो मैट्रिक्स है किसका बना होता है, कॉन्ड्रिन का बना होता है। अब सबसे बड़ी बात, आपकी cartilage के अंदर कौन सी प्रोटीन होती है, ठीक है, कौन सी प्रोटीन होती है, ठीक है, यानी किस प्रोटीन का ये बना होता है। अब बच्चों एक चीज समझो आप, आपको कॉन्ड्रिन याद रखना है, अगर आप कॉन्ड्रिन भूल गए तो आप प्रोटीन भी भूल जाओगे, सिंपल सी बात है। देखो जब आप कॉन्ड्रिन पढ़ रहे हो तो आपको क्या करना है, यहां पर कॉन्ड्रो, ठीक है, कंड्रो म्यूको प्रोटीन का बना होता है, ठीक है। म्यूको मतलब म्यूको कह सकते हैं मीजो से आया है आपका, और कंड्रो आया है कॉन्ड्रिन से, ठीक है। तो कंड्रो म्यूको प्रोटीन से आपका cartilage बना होता है। क्लियर है बच्चों। उसके बाद जो सफेद कोलेजन और पीले इलास्टिक तंतु, तंतु किसे कहते हैं, फिलामेंट को कहते हैं, ठीक है, तंतु किसे कहते हैं, फिलामेंट, ठीक है। तो आपके कोलेजन और पीले इलास्टिक तंतुओं का एक जाल होता है जो इसको बनाता है, ठीक है, ठीक है, समझ गए। जो आपके पीले सफेद कोलाजन और आपके पीले इलास्टिक तंतु होते हैं उनका कह सकते हैं वो दोनों मिल करके एक जाल तैयार करते हैं, एक जाल तैयार करते हैं, ठीक है। वो जाल इसको हार्डनेस और लोच यानी इलास्टिसिटी देने का काम करता है। बच्चों आपको पता होगा हमारे नाक को आप इधर उधर उसको कैसे भी कर सकते हो, कान को मोड़ लो तोड़ लो, है ना, तो ये टूटता नहीं है। तो क्यों नहीं टूटता? क्योंकि इसके अंदर आपकी सफेद कोलाजन और पीले इलास्टिक तंतु हैं जिन्होंने एक जाल बनाया हुआ है, ठीक है। और वो जाल उसको हार्डनेस भी दे रहा है, यानी उसको बहने भी नहीं देता, उसको एकदम से टूटने भी नहीं देता, और इलास्टिसिटी भी प्रदान करता है ताकि उसको तोड़ मरोड़ सके हम, ठीक है। बात को आप लोग समझ गए होंगे। तो ये तो था cartilage बच्चों।
अब भाई सबसे मेन बात, आपकी जो हड्डी होती है यानी आपकी जो बोन होती है, उस बोन के अंदर क्या-क्या चीजें प्रेजेंट होती हैं। बच्चों आपने देखा होगा कि आपकी जो बोन है वो एक बहुत रोल, एक इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती है हमारी बॉडी में, यानी महत्वपूर्ण भूमिका निभा रही होती है। अब बच्चों बताऊं आपको, हमारी बोन जो है वो बोन सभी को पता है कि कैल्शियम और फास्फोरस से बनी है, सभी को पता है। लेकिन बच्चों हमें एग्जैक्ट बात नहीं पता, डिटेल्ड बात नहीं पता, क्योंकि बहुत लोग हमें कह देते हैं कि हड्डियां सीधी सीधी बात है कि कैल्शियम से बनी है, हड्डियों में कैल्शियम होता है, हड्डियों में फास्फोरस होता है, लेकिन एक्चुअल में जो डिटेल जो आंसर है वो नहीं बता पाते। देखो बच्चों, कई बार क्वेश्चन पूछा जाता है कि आपकी अस्थियों में कौन सी प्रोटीन होती है और आपकी अस्थियां किन अकार्बनिक लवणों की बनी होती है, ठीक है, लवणों की, ठीक है, लवण, समझ गए। उसके बाद बच्चों देखो, बोन के अंदर ओसिन प्रोटीन होती है। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है भाई, अगर ये क्वेश्चन आप लोगों ने याद कर लिया तो सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन यही है कि बोन के अंदर कौन सी प्रोटीन होती है, यानी कौन सी प्रोटीन से आपकी हड्डियां बनी है। तो सिंपल सी बात, अब डिटेल में थोड़ा आ जाओ। बोन जो है आपकी 38% इसमें क्या होती है, ओसिन प्रोटीन होती है बच्चों। कितने परसेंट होती है? 38, यानी 38% आपकी ओसिन प्रोटीन आपकी हड्डियों में प्रेजेंट होती है, समझ गए। उसके बाद बचा हुआ पार्ट 62% आपका किसका बना होता है, जो 62% भाग है वो अकार्बनिक सॉल्ट यानी इनऑर्गेनिक सॉल्ट, जिसको कह सकते हैं कैल्शियम फास्फेट और मैग्नीशियम फास्फेट, इन दोनों का बना होता है। ठीक है बच्चों, यानी 38% आपकी होती है ओसिन प्रोटीन और 62% होता है आपका कैल्शियम फास्फेट और मैग्नीशियम फास्फेट, समझ गए। ये आपके दो लवण होते हैं जो हड्डियों के निर्माण में हेल्पफुल होते हैं। ठीक है, बात को समझ गए। कुत्ता हड्डी को इसलिए चाटता है क्योंकि उसके अंदर आपके ये लवण है, सॉल्ट, तो उसको ये सॉल्टी लगता है। ठीक है जी, तो वो इसलिए हड्डियों को चाटता है। बात को समझ गए होंगे आप लोग, बहुत अच्छी बात है। और एक चीज़ और मैं आप लोगों को बता दूं, हड्डी जो है यानी कुत्ता अगर किसी हड्डी को चाट रहा है तो हड्डी को बीच में से नहीं चाटता। कई बार क्या होता है कि वो हड्डियों के कोने, जैसे मैंने आपको यहाँ पे दिखाया था, हड्डियों के कोने में यानी यहाँ से यहाँ से टूटा हुआ होता है तो इसके अंदर वो चाटने की कोशिश करता है बच्चों। वहां पे भी बहुत इंपॉर्टेंट रोल है, मैं आपको बताऊंगा कि हम लोग, कुछ लोग होते हैं ऐसे कि मुर्गे की जो हड्डी होती है, मुर्गे की जो लेग पीस होता है या कोई और हड्डी होती है, उसके अंदर उसको फाड़ करके भी खा जाते हैं, है ना। क्यों खाते हैं, उसका बहुत इंपॉर्टेंट कारण है, बहुत मज़ेदार कारण है, ठीक है। वो नहीं बता पाएंगे लेकिन हम आपको बता देंगे, ठीक है। उन्हें तो बस खाने से मतलब है, दो बोतल चढ़ाई और अपना खाना शुरू कर दिया और अपना पेल गए उसे, ठीक है। तो बच्चों देखो, अब अब जो हमारी बोन है, इस बोन का विकास दो प्रकार से होता है, दो प्रकार से होता है। यानी आपकी जो हड्डी बनती है, आपकी जो अस्थि बनती है, वो दो प्रकार से बनती है। पहली आपकी देखो, पहली आपकी बनती है दीर्घ अस्थियां यानी cartilage, ठीक है, दो प्रकार से बनती है। पहली आपकी cartilage से बनती है और दूसरी बनती है आपकी संयोजी ऊतक से बनी तंतुओं से, यानी फिलामेंट यानी मेम्ब्रेन से। ठीक है, जो संयोजी ऊतक है वो एक मेम्ब्रेन बनाते हैं, उससे भी आपकी अस्थियों का निर्माण होता है। तो पहला निर्माण होता है आपका cartilage से, जो आपकी दीर्घ अस्थियां बनाती हैं। ठीक है, क्या बनाती हैं? दीर्घ अस्थियां बनाती हैं। बच्चों इनके अंदर रुधिर वाहिनियां प्रेजेंट नहीं होती, समझ गए, रुधिर वाहिनियां प्रेजेंट नहीं होती। उसके बाद जी संयोजी ऊतक से बनी जो तंतुएं हैं यानी मेम्ब्रेन जो बनाई गई थी, उसमें उससे जो उत्पन्न अस्थियां हैं उसको बोलते हैं चपटी अस्थियां या कला अस्थियां। ठीक है बच्चों, समझ गए, यानी इसको बोलते हैं कला अस्थियां और इसको बोलते हैं आपकी दीर्घ अस्थियां। दीर्घ अस्थियों के अंदर रुधिर वाहिनियां प्रेजेंट नहीं होती, यानी रुधिर वाहिकाएं प्रेजेंट नहीं होती। ठीक है जी, इनके अंदर होती हैं। ठीक है जी, इनके अंदर होती हैं, यानी जो आपकी कनेक्टिव टिश्यू यानी कला अस्थियां जो हैं उनमें रुधिर वाहिकाएं प्रेजेंट होती हैं। ठीक है बच्चों, अब एक मेन चीज बच्चों, जो दीर्घ अस्थियां होती हैं उन दीर्घ अस्थियों के अंदर, ठीक है, उन दीर्घ अस्थियों के अंदर आपका मज्जा गुहा पाया जाता है। बहुत बच्चे को ये कंफ्यूजन होता है कि हमारी बॉडी में ब्लड कहाँ बनता है। मैंने काफ़ी बच्चों से पूछा, कोई बच्चा नहीं बता पाता। बहुत बच्चे कहते हैं सर हार्ट में बनता है, है ना भाई, हार्ट का काम पंप करना होता है। बहुत बच्चे कहते हैं जी लीवर में बनता है, बहुत बच्चे कहते हैं जी स्टमक में बनता है। मतलब कोई ठिकाना ही नहीं है दिमाग का, है ना, ध्यान ही नहीं लगाते, है ना। ध्यान लगाया करो, Inspirall Study की वीडियो देखा करो, पता चल जाएगा कहाँ कौन सी चीज़ बनती है और कहाँ कौन सी चीज़ खत्म होती है। ठीक है, एक इंपॉर्टेंट टॉपिक और भी रहा है बच्चों, उसको भी हम कराएंगे आपको। ठीक है, आपकी जो देखो अब जो दीर्घ अस्थियां होती हैं, दीर्घ अस्थियों में मज्जा गुहा यानी मेडुलरी कैविटी पाई जाती है। मेडुलरी कैविटी क्या होती है बच्चों? मेडुलरी कैविटी के अंदर आपका बोन मैरो पाया जाता है, यानी अस्थि मज्जा पाया जाता है। देखो बच्चों, मज्जा गुहा है, मज्जा गुहा मतलब, मज्जा गुहा का मतलब कह सकते हैं एक मज्जा पाइप। ठीक है, गुहा मतलब वहां पर बोन मैरो है, बोन मैरो का मतलब बोन मीन्स अस्थि और मैरो मीन्स मज्जा। ठीक है, देखो बच्चों, मज्जा गुहा में मज्जा पाया जाता है अस्थियों का, यानी बोन मैरो पाया जाता है। और यही बोन मैरो आपका दो प्रकार का आपको मिल जाएगा, एक होता है लाल यानी रेड और एक होता है आपका येलो। समझ गए बात, एक होता है रेड, एक होता है येलो। ठीक है जी, अब रेड वाला जो होता है वो आरबीसी और डब्ल्यूबीसी का फॉर्मेशन करता है। ठीक है जी, क्या करता है? आरबीसी और डब्ल्यूबीसी का फॉर्मेशन करता है, यानी रेड ब्लड सेल और आपकी व्हाइट ब्लड सेल का फॉर्मेशन कौन करता है? आपका बोन मैरो करता है। बोन मैरो जो रेड बोन मैरो है, समझ गए। उसके बाद बच्चों जो येलो बोन मैरो है, येलो बोन मैरो क्या करता है? वसा, रक्त वाहिकाएं और जालीय ऊतक का निर्माण करता है, ठीक है जी। यानी वसा, फैट और रक्त वाहिकाएं और आपका जालीय ऊतक। अब बच्चों एक चीज जो आपके दिमाग में, जो मैंने आपकी थंबनेल में भी लिखा हुआ है, यानी कुछ लोग चिकन को, है ना, चिकन की हड्डी को भी चबा जाते हैं। वो क्यों चबा जाते हैं? तो बच्चों मैं आपको बता दूं कि हमारी जो बोन होती है उस बोन के अंदर आपका होता है बोन मैरो, और इस बोन मैरो के अंदर बहुत ज़्यादा अमाउंट में आपका कैल्शियम और फास्फोरस होता है, ठीक है, बहुत ज़्यादा अमाउंट में, ठीक है। तो ये जो होती है आपकी वो आरबीसी डब्ल्यूबीसी का निर्माण करती है। तो बहुत लोग इसलिए इसको खा जाते हैं कि इस बोन मैरो में बहुत ज़्यादा क्या होती है आपकी एक स्ट्रेंथ कह सकते हैं, ठीक है। तो इसलिए इसको खा जाते हैं, इसलिए इसको चबा जाते हैं। वैसे बच्चों बोन मैरो जो है आपका, है ना, बोन मैरो एक बहुत बड़ी चीज़ है, कोई छोटी मोटी चीज़ नहीं है, है ना। ये आपके शरीर के अंदर की जब ब्लड को बना रही है तो ये कितनी बड़ी चीज़ होगी, इसको सोच के देखो, ठीक है। तो कई बार इसमें बीमारियां भी हो जाती हैं, है ना, तो वहाँ वो चीज़ जाना, उस चीज़ के लिए जाना ठीक नहीं है, ठीक है। तो बच्चों ठीक है, ये आप समझ गए होंगे। उसके बाद की कहानी, हड्डियाँ खोखली क्यों होती हैं, मैंने थंबनेल में लिखा हुआ है हड्डियाँ खोखली क्यों होती हैं। बच्चों आप लोगों ने देखा होगा कि हड्डियों के अंदर बोन मैरो जब जाएगा तो सिंपल सी बात है कि उसके अंदर वो खोखली होगी और उसके अंदर आपका कुछ ना कुछ होगा, और वो क्यों होगा उसका कारण हम यहाँ से आपको दे रहे हैं। देखो बच्चों, आपकी जो बोन होती है वो दो प्रकार की सेल्स उसको बनाती हैं, दो प्रकार की कोशिकाएं बनाती हैं, ठीक है, एक प्रकार की नहीं बनाती, दो प्रकार की कोशिका बनाती है। एक होती है ओस्टियोब्लास्ट, ओस्टियोब्लास्ट ध्यान से सुनना, ओस्टियोब्लास्ट, एक होती है ओस्टियोक्लास्ट, ठीक है। दोनों का ओस्टियो ओस्टियो है, लेकिन एक का ब्लास्ट एक का क्लास्ट, ठीक है, एक ओस्टियोब्लास्ट एक ओस्टियोक्लास्ट। देखो बच्चों, ओस्टियोब्लास्ट का काम होता है, ये वे कोशिकाएं हैं जो अस्थि को बनाने का काम करती हैं, निर्माण करने का काम करती हैं, ठीक है। क्या करती हैं? निर्माण करने का काम करती हैं। अब बच्चों उसके बाद होता है ओस्टियोक्लास्ट, ये बन जाती है विनाशकारक, यानी कि ये खा जाती है उसको। अब जब जहां जहां से खाएगी, सिंपल सी बात है कि हमारे ब्रेन के अकॉर्डिंग चलता रहता है सब काम, ये उतना ही खाती है जितना हमें रिक्वायरमेंट होती है, ठीक है। अब बीच बीच में खा जाएगी तो उसमें क्या हो जाएगा, बोन मैरो की जगह बन जाएगी, ठीक है। तो दो प्रकार की कोशिकाएं, एक खाने वाली एक बनाने वाली। तो आपके अंदर अंदर जो हड्डियां हैं वो साथ साथ बन भी रही हैं और साथ साथ उनको उनमें होल भी किया जा रहा है, वो खाई भी जा रही हैं बच्चों, ठीक है। अब वो क्यों खाई जाती हैं? ताकि उनके अंदर अवकाश गुहाएं और नलिकाएं बन सके, ताकि उसमें और चीजें भी एडजस्ट हो जाएं बच्चों। तो आज की वीडियो में बच्चों इतना ही। बच्चों एक मैसेज आपको देना है, बहुत जल्द हम Inspirall Study की ऑफिशियल एप्लीकेशन आपके लिए लेकर के आ रहे हैं, ठीक है। जल्दी उसको हम अनाउंस करेंगे, ठीक है। जब हम उस, अभी थोड़ा काम चल रहा है उस पर, जब उसमें मटेरियल हम डाल देंगे तो वहाँ पर आपको वो ऐप मिल जाएगी प्ले स्टोर पर, तो वहाँ से आप जाकर के डाउनलोड कर लीजिएगा। साथ ही साथ बच्चों इंस्टाग्राम पे आप लोग बहुत कम फॉलो कर रहे हैं, अभी जो अब अगली अपडेट्स हैं मैं इंस्टाग्राम पे ही दिया करूंगा, हमारे ऑफिशियल चैनल Inspirall Study पर, यानी ऑफिशियल अकाउंट Inspirall Study के, ठीक है। तो बच्चों इंस्टाग्राम पे भी फॉलो कर लो। आज के लिए इतना ही। जय राम जी की, जय हिंद, जय भारत बच्चों।